नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति पवार, लेकर हाजिर हूं एक बार फिर से सेहत से जुड़ा आप सभी का पसंदीदा कार्यक्रम swasthvichar, जहां आपको आपके हर असाध्य से असाध्य रोगों के आयुर्वेदिक उपचार बताए जाते हैं और बताया जाता है कि किस प्रकार से आप आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति को अपनाकर खुद को स्वस्थ रख सकते हैं, निरोगी काया दे सकते हैं। और आप जानते हैं इस मंच के माध्यम से ये सारा ज्ञान हमारे साथ साझा करते हैं असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो चलिए मिलकर स्वागत करेंगे गुरु जी का। गुरु जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, कोई भी बीमारी आपको परेशान कर रही है, आप हॉस्पिटल्स के चक्कर लगा लगा के थक गए हैं, आपको लगता है कि आपका जो रोग है वो ठीक होने की जगह दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, या फिर आप इलाज करा रहे हैं, टेस्ट करा रहे हैं, आपको अपने रोगों का कारण नहीं पता चल रहा, तो आपको अब इलाज के नाम पर और गुमराह होने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर आना है, swasthvichar आश्रम में आना है, क्योंकि गुरुजी नाड़ी परीक्षण के माध्यम से ही आपके रोग का कारण बता देते हैं मात्र 3 से 5 सेकंड में। लेकिन उसके लिए ज़रूरी होता है आपका 12 घंटे की फास्टिंग करना। जैसे अगर आप कल सुबह नाड़ी परीक्षण के लिए आना चाहते हैं तो आज रात को 10 बजे से पहले पहले आप अच्छे से खाना खा ले, पानी पी ले। फिर उसके बाद जब गुरुजी आपका नाड़ी परीक्षण करेंगे अगले दिन सुबह 10 बजे, तो वो स्वयं बताएंगे आपको कि आप किस रोग के कारण यहाँ पर आए हैं, ये रोग कितना पुराना है और अब इसका क्या कुछ उपचार हो सकता है। उसके बाद जब आपको दवाएं देंगे गुरुजी तो वो आपको नियम और परहेज के साथ सेवन करनी है। इसके माध्यम से आप अपने सालों पुराने रोग से मात्र 1 से 1.5 महीने में छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन नियम और परहेज बहुत ज़रूरी है, आप इस बात का खास ख्याल रखें। संस्थान से जुड़ी कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच। गुरुजी की पुस्तकें मंगाना चाहते हैं तो वो भी आप इन्हीं 4 नंबर पर कॉल करके घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और अब गुरुजी से जानते हैं कि एक और नई बीमारी के बारे में, और वो है गुर्दे के कष्ट। फिर वो कौन-कौन से होते हैं गुर्दे के कष्ट, ये गुरुजी से जानेंगे और साथ ही साथ जानेंगे इसके आयुर्वेदिक उपचार भी। गुरुजी, आज हम बात करेंगे गुर्दे के कष्ट के बारे में। दर्शकों को बताएं जो गुर्दे के कष्ट होते हैं ये कौन-कौन से होते हैं और इनका उपचार कैसे कर सकते हैं।
देखिए, गुर्दे में पत्थरी भी होती है और गुर्दा सिकुड़ भी जाता है।
जी।
गुर्दे को ख़राब करने की सबसे बड़ी चीज़ें हैं आपकी मैदा, नंबर 2 पे है नशा,
जी।
नंबर 3 पे है बेटैमा खाना। जब आपका लीवर पचाएगा नहीं, पैंक्री इंसुलिन नहीं बनाएगी, पित्ते में तेजाब बढ़ेगा, खाया पिया पेट में सड़ेगा, उसका अर्क जाके गुर्दे पे ऐसे बैठता है जैसे खड़े पानी पे काई जमती है।
फिर जाके टट्टी पेशाब रुक जाता है, मुंह पे पैरों पे सूजन आ जाती है। जब डॉक्टर मशीनों चेक करते आपको कहते हैं आपकी किडनी ख़राब हो गई, आपका यूरिक एसिड बढ़ गया, आपका क्रिएटिनिन बढ़ गया। अब वो आपका पानी बंद करवा देते हैं और आपको ठोस खाने को देते हैं, जिससे कि रोग और तेज़ी से बढ़ता है। एक बात को ज़रूर समझें कि गुर्दा खराब पानी की कमी से होता है, तली हुई चीज़ों से, बासी चीज़ों के खाने से, ब्रेड, बिस्कुट, नमकीन, धुली हुई दालें, छिली हुई सब्जियाँ, छना हुआ आटा गुर्दे को ऐसे जकड़ता है जैसे कीचड़ में कोई चीज़ फंसती है। फिर आपको डॉक्टरों का कर्जा देना पड़ता है। परंतु जो उपचार अभी मैं आपको बता रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं या सीरियल को सेव कर लेते हैं, तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि आपको ज़िंदगी में कभी गुर्दे में कोई तकलीफ़ हो ही नहीं सकती। सबसे पहले तो आप इस बात का ध्यान दें कि कच्चा प्याज आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा खाएंगे उतने ही आपके गुर्दे मजबूत होंगे। और जबकि हमारे बहुत से ऐसे जगत गुरु बने हैं जो कहते हैं लहसुन प्याज नहीं खाना चाहिए, ये नास्तिक है, ये तामसिक है। परंतु मैं उनसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि मरे हुए जानवरों की हड्डियों का चूरा, कोबरे सांप का जहर केमिकल खा के आपका ना धर्म रुष्ट होता है, ना आपका देवी देवता रुष्ट होता है, ना आपको तामसिक लगता है। शाकाहारी से मांसाहारी जरूर बन जाते हैं। लहसुन प्याज अदरक जो ज़मीन से पैदा हुआ, इसकी दुर्गंध से जो है वो परेशानी है आपको, तो इसको मिटाने का भी अपने पास बड़े आसान तरीके हैं कि इसके खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा ले, आपको जो मुंह से महक आती है वो नहीं आएगी, या जीरा भून के मुंह में डाल लें वो महक नहीं आएगी। परंतु यदि आपके विचारों में ये चीज़ घर कर गई कि हमने नहीं खाना है, तो आपको रोगों से कोई नहीं बचा सकता।
अब जिसके गुर्दे में पथरी या, या गुर्दा खराब हो गया, डायलिसिस पे आ गया, तो उसको चाहिए कि कच्चा प्याज ज़्यादा से ज़्यादा खाएं, सिर्फ नींबू का रस डाल के, नमक नहीं लेना। किडनी के रोगी को नमक नहीं दिया जाता। या प्याज को पीस के चटनी बना के पानी में घोल के जैसे सूप पीते ऐसे पिए, तो आपका क्रिएटिनिन यूरिक एसिड ऐसे घटेगा जैसे सर्दी में पारा घटता है, और आपको खुल के टट्टी पेशाब आना शुरू होगा, आपके गुर्दे काम करना शुरू कर जाएंगे। परंतु इसमें आपने ठोस चीज़ कोई नहीं खानी, लिक्विड चीज़ खानी जो भी खानी, और पानी कम से कम गर्मी का मौसम है तो पाँच लीटर लिक्विड लेना आपने चौबीस घंटे में, और सर्दी या बरसात का मौसम है तो आपको तीन लीटर लेना अति आवश्यक है, फालतू लें तो कोई नुकसान नहीं, कम नहीं लेना। जितना पानी आप ज़्यादा पिएंगे उतने आपके गुर्दे अच्छे होंगे, जितना पानी कम पिएंगे उतने गुर्दे खराब होंगे। परंतु जिनके गुर्दे डॉक्टर ने कहा कि डायलिसिस करना पड़ेगा, उनको चाहिए कि 50 ग्राम प्याज सुबह, 50 ग्राम शाम को अच्छी तरह नींबू का रस डाल के आस्ता आस्ता चबाना है। रोटी की तरफ से थोड़ा मुंह मोड़ लें। गाय का दूध आए, बकरी का दूध आए या सोयाबीन का दूध आए, जितना आप पीना चाहें उतना पिए। दही में भी बना के भी ले सकते हैं, छाछ बना के भी ले सकते हैं। इससे आपके गुर्दे तेज़ी से काम करेंगे। परंतु यदि आप अन्न लेते हैं, पानी कम लेते हैं, लिक्विड कम लेते हैं, तो आपके गुर्दे को कोई ठीक नहीं कर सकता। डायलिसिस जो करना है ये आपके साथ एक किस्म का अत्याचार है। इससे गुर्दा और जाके ख़राब होता है, सिकुड़ता है। ये पानी से किया जाता है। पानी से खून को पतला करते, पेशाब बढ़ाते हैं और कुछ नहीं होता इसमें। परंतु swasthvichar में जो डायलिसिस का काम है हम प्याज से ले लेते हैं। आप प्याज का तरीका समझें कि आपने चार चम्मच प्याज का रस निकाला, एक गिलास हल्के गर्म पानी में मिलाया, पीने में पूरा आधा घंटा लगा दिया, तो पीने के पंद्रह मिनट के बाद आपको खुल के पेशाब आना शुरू हो जाएगा। जितना आपको पेशाब अच्छा आएगा उतना आपका गुर्दा जल्दी स्वस्थ होगा। और कभी भी आपके गुर्दे में दर्द हो रहा है तो लहसुन प्याज का रस लेके किसी भी चिकनी चीज़ में मिला के पेट पे गुर्दों के ऊपर मालिश करें, आपका दर्द ऐसे समाप्त होगा जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है। क्योंकि लहसुन और प्याज का जो रस है, इसकी महक मालिश करने पे शरीर के अंदर जाके जहाँ पे भी आपको तकलीफ है उसको ऐसे सुन कर देती है जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत हो जाती है।
जी।
और ये लहसुन प्याज अदरक बारह महीने कच्चा चटनी के रूप में, सलाद के रूप में या जूस के रूप में लेता है खाने के साथ और ऐसे पानी के साथ, वो ज़िंदगी में कभी किसी डॉक्टर हकीम के पास नहीं जाता, ना ही इसको रोग होता है। इसके साथ खाना जो भी आपने खाना है वो चोकर वाला आटा लेना है, छिलके वाली दालें लेनी है, छिलके वाली सब्जियां लेनी है। छिलका उतार के जब आप फेंक देते हैं तो ये अंदर जाके कचरा एक किस्म का, जैसे कूड़ेदान में कोई चीज़ डाली जाती ऐसे आप पेट में डाल रहे हैं। आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर होगी, लीवर पचाएगा नहीं, पैंक्रियास इंसुलिन नहीं बनाएगी, पित्ते में तेजाब बढ़ेगा और गुर्दे का सत्यानाश होगा। और यदि आप लहसुन प्याज अदरक का उचित प्रयोग कर रहे हैं, चोकर वाला आटा, छिलके वाली दालें और छिलके वाली सब्जियां खा रहे हैं, तो मैं दावे से कह सकता हूं कि आपको आखिरी सांस तक कभी कोई रोग हो ही नहीं सकता।
नमस्कार, हम कुरुक्षेत्रा हरियाणा से आए हैं। हमारा गांव समालखा पड़ता है। ये मेरी भांजी है जो कई सालों से बीमार चल रही थी और हम लोगों ने प्राइवेट अस्पताल, सरकारी अस्पताल, यहाँ तक कि पीजीआई में भी इलाज करवाया है, लेकिन वहाँ भी कोई आराम नहीं लगा। और पीजीआई में लोग कहते वहाँ के डॉक्टर की इसकी किडनी ख़राब है, तो हमें वहाँ के डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए सलाह दी। लेकिन हमें किसी ने यहाँ गुरुजी के बारे में बताया कि आप वहाँ ऑपरेशन कराने तो जा रहे हो, लेकिन एक बार आप गुरुजी से मिल लीजिए। तो हम उनकी सलाह मानते हुए यहाँ पे आए और गुरुजी को दिखाया। एक महीने में ही हमारी इस भांजी का जो किडनी की प्रॉब्लम थी ठीक हो चुकी है और हम यहाँ से संतुष्ट हैं।
मेरा नाम प्रेमलता सोलंकी है, मैं हैदराबाद से हूँ। मेरे पैरों में और कमर में सत्रह साल से तकलीफ़ थी और गुरुजी के यहाँ आई मैंने अभी दवाई खाई है पंद्रह दिन की। आज कमर में इतनी दर्द थी कि मैं बिल्कुल चल नहीं पा रही थी। कमर का दर्द तो दो ही पट्टी में मेरा बहुत रिलीफ मिल गया। ये दर्द सत्रह साल से था। मैं एलोपैथिक में तो मैं कम ही गई, लेकिन आयुर्वेद में और भी बहुत सी जगह गई और नेचुरोपैथी में भी गई, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लेकिन बाबा जी के यहाँ आने से पंद्रह दिन में मुझे सेवेंटी परसेंट फ़ायदा हुआ है और आज मैं चल रही हूँ।
यहाँ एक कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो।
हाँ जी नमस्कार।
जी नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
जी मैं समीर कह रहा हूँ, समीर बोल रहा हूँ दिल्ली से।
सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
जी मेरा मतलब मेरे दिमाग में ना कोई बात बैठ गई, वो बिल्कुल निकल नहीं रही मतलब दिमाग से।
जी, दिमाग में कोई बात बैठ जाती है गुरुजी तो निकलती नहीं है।
देखो बेटा, हमारे खान पान की गलती होती है ये। यदि मैदे की चीज़ें, तली हुई चीज़ें, ठंडा पानी, बेटैमा खाना खाते हैं तो पेट में पचतने गैस बनती, गैस जाके दिमाग में घूमेगी तो दिमाग पूरा काम नहीं करता, उल्टे सीधे विचार आते हैं। और इसका इलाज आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस के पास नहीं है, परंतु मेरे पास इसका उपचार ऐसे है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। आप ऐसा कीजिए, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएंगे। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। ये दवाइयाँ अंदर जाके ऐसे काम करती हैं जैसे मुरझाई हुई फसल को पानी देकर उसमें हरियाली छा जाती है, ऐसे शरीर के अंदर असर करती हैं और रोग आपका दिन दुगने रातें चौगुनी कटता है। आज मैंने पूरे संसार से एक ही निवेदन किया है कि swasthvichar एकमात्र आश्रम ऐसा है कि इसमें ना तो रोगी मुंह से बोलता है, ना कागज पत्र लाना पड़ता है, ना कोई टेस्ट रिपोर्ट लाते हैं। यहाँ का नियम है कि जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाते हैं। उसके बाद फिर दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक जो भी रोग मिलता है सब दवाइयाँ दी जाती हैं। और यहाँ की दवाइयाँ जो हैं आप जेब में डालकर नहीं ले जा सकते, इसमें दो दो तीन तीन थैले भर जाते हैं। पंद्रह किलो से लेकर बीस किलो के बीच में दवाइयों का वजन होता है।
ये दवाइयाँ यदि नियम से खाते हैं तो पंद्रह दिन में रोग में पचास से साठ परसेंट आराम मिल जाता है। महीने डेढ़ महीने में रोग समाप्त होता है, दवाइयाँ बंद हो जाती हैं।
जी बिल्कुल, लेकिन उसके लिए ज़रूरत होता है आपको संयम से काम लेने की और इसी के माध्यम से आप मात्र एक से डेढ़ महीने में ठीक हो सकते हैं। अर्थात जब तक आप गुरुजी की दवाओं का सेवन करें तब तक नियम और परहेज़ का खास ख्याल रखें। इसी के ज़रिए आप अपने सालों पुराने रोग से बहुत ही कम समय में छुटकारा पा लेते हैं। दर्शकों, कोई भी जानकारी आप संस्थान से जुड़ी लेना चाहते हैं, कोई शंका है आपके मन में, कोई भी सवाल है, आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। इसके अलावा दर्शकों, ये लाइव कार्यक्रम है, अगर आप गुरुजी से सीधे सवाल करना चाहते हैं तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर है इस पे आप संपर्क करें, गुरुजी से सवाल करें और अपनी समस्या का समाधान प्राप्त करें। किसी कारण से कॉल नहीं लग पा रही तो भी परेशान ना हो, आप अपनी समस्या हमें व्हाट्सएप करें, नाम, उम्र और शहर के साथ अपने सवालों को छोड़ें। यहाँ पे आपके उन सवालों को लिया जाएगा और गुरुजी द्वारा आपका मार्गदर्शन किया जाएगा। इसी कड़ी में गुरुजी एक व्हाट्सएप मैसेज ले लेते हैं। ये व्हाट्सएप मैसेज हमें आया है नेपाल से, नाम इन्होंने नहीं बताया है। ये लिखते हैं, नमस्कार गुरुजी, इनके पिताजी को काफ़ी सालों से बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, जिसमें से एक प्रॉब्लम है कि इनके जो पिताजी हैं उनको पैरालिसिस हो चुका है, लेफ़्ट साइड बिल्कुल चलती नहीं है, जिस वजह से बहुत परेशान रहते हैं, बहुत हॉस्पिटल्स जा चुके हैं, पैसा गंवा चुके हैं, लेकिन इलाज नहीं मिला। कहते हैं कि यूट्यूब पर आपका प्रोग्राम देखा, एक उम्मीद जगी, जानना चाहती हूँ स्वस्थ विचार आश्रम में आपके पास आते हैं तो किस प्रकार से इलाज होगा?
देखिए, swasthvichar में पैरालिसिस को ऐसे समाप्त किया जाता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। मेरे लिए हर एक रोग ऐसे ही है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। आपने जिस दिन मेरे पास आना उस दिन बुधवार नहीं होना चाहिए, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में आना। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराना। दस से बारह मैं नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाते हैं। फिर इसके बाद दवाइयाँ खाने की हैं, पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। ये दवाइयाँ खाते हैं और तेल की मालिश करते हैं तो उसी दिन इनके पैरालिसिस में कम से कम बीस परसेंट की कमी आ जाएगी। और एक हफ्ता यदि आप यहाँ रुकते हैं तो आपको चालीस से पचास परसेंट का आराम मिल जाएगा। महीने डेढ़ महीने में रोग समाप्त होगा और जैसे वो पहले थे वैसे के वैसे हो जाएंगे। परंतु यहाँ का नियम है कि परहेज बहुत सख्त हैं, ठंडा पानी नहीं पीना, पंखे कूलर एसी से दूर रहना, खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी, लहसुन, प्याज, अदरक का रस मिला के पीना ज़रूरी है। और रात्रि नौ से दस के अंदर सोना और सुबह चार बजे उठ के योग करना अति आवश्यक है, तब जाके रोगों से मुक्ति मिलती है।
जी, बाकी अधिक जानकारी के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर चलाए जा रहे हैं, इन पे आप संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। दर्शकों, ये लाइव कार्यक्रम है, कोई भी समस्या आपके साथ है, किसी भी प्रकार की बीमारी से आप जूझ रहे हैं तो आप बिल्कुल भी निराश ना हो। एक बार आप गुरुजी से सीधे जुड़कर भी बात कर सकते हैं और अगर आप swasthvichar आश्रम आकर इलाज कराना चाहते हैं तो सारी जानकारी आपकी स्क्रीन पर दी जा रही है। कॉल करना चाहते हैं तो कॉल भी कर सकते हैं। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। गुरुजी, जैसा कि ये किडनी से संबंधित हमारा जो टॉपिक चल रहा है, यहाँ मैं जानना चाहूँगी जिन मरीजों का पहले से ही डायलिसिस चल रहा है, क्या जब वो यहाँ पर इलाज के लिए आते हैं तो क्या वो डायलिसिस उन्हें बंद करना पड़ता है?
जिसको हफ्ते में दो बार डायलिसिस होता है उसका मैं उपचार कर देता हूँ, जिसको हफ्ते में तीन बार होता है उसका नहीं करते। और जिस दिन रोगी मेरे पास आता उसी दिन डायलिसिस बंद हो जाता है।
जी।
और महीने डेढ़ महीने में वो किडनी दोनों पूर्ण रूप से काम करती हैं और दवाइयाँ बंद हो जाती हैं।
जी, तो ये बहुत ही अच्छी बात गुरुजी ने बताई है कि अगर आपका हफ्ते में दो बार डायलिसिस होता है तो आपका यहाँ पर पूर्णतः उपचार संभव है और मात्र एक से डेढ़ महीने में आपकी जो किडनी है वो पुनः जीवित हो जाती है, उसमें पुनः जान आ जाती है। तो अगर आप भी चाहते हैं जल्द से जल्द स्वस्थ होना, अपनी किडनी के रोगों से छुटकारा पाना, तो swasthvichar आश्रम आप आ सकते हैं। आश्रम पर आने की जानकारी आपकी स्क्रीन पर दी जा रही है। कोई सवाल आप करना चाहते हैं तो आप सवाल भी कर सकते हैं। जिस वक्त जो आपकी स्क्रीन पर चार नंबर दिए जा रहे हैं इन पे आप कॉल करें, सीधे गुरुजी से आप अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। गुरुजी, यहाँ पर एक व्हाट्सएप मैसेज ले लेते हैं। ये व्हाट्सएप मैसेज हमें आया है कमल जी का, जो कि जिला झालावाड़ के रहने वाले हैं। उम्र है इनकी उन्नीस वर्ष। ये लिखते हैं कि इन्हें एक साल से फिस्टुला है, अगर वो swasthvichar आश्रम आते हैं तो किस प्रकार से इलाज होगा?
देखिए, जिसका पेट साफ नहीं होता, जिसको कब्ज होती है, उसको फिस्टुला होता है। इसका उपचार यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने का है, परंतु उपचार तभी होगा जो मैं नियम बताऊंगा, वो नियम अपनाएंगे। आप पहले बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में अपना नाड़ी परीक्षण करवाएं। और नाड़ी परीक्षण में ना तो आपने कागज पत्र लाना, ना कोई टेस्ट रिपोर्ट लानी, ना मुंह से बोलना कि मुझे तकलीफ़ है।
सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएंगे, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा तो मैं खुद बोलूँगा नाड़ी परीक्षण में कि आपको कोई बीमारी है। उसके बाद दवाइयाँ दी जाएंगी, दवाइयाँ खाने के हैं, दवाइयाँ पीने के हैं, मालिश करने के तेल हैं और एक मलहम दी जाएगी बना के जो कि आपने फिस्टुले पे लगानी है। तो फिस्टुला एक महीने में ऐसे समाप्त होगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस में चीर फाड़ तो बढ़िया कर लेते हैं, रोग की किसी की दवाई नहीं है। और जब तक आप जिएंगे तब तक दवाइयाँ खानी पड़ेंगी। परंतु swasthvichar एकमात्र आश्रम ऐसा है कि इसमें दवाई केवल उतने दिन खिलाई जाती है जितने दिन रोग है, रोग समाप्त होता है, दवाइयाँ बंद हो जाती हैं। और यहाँ की दवाई महीना, डेढ़ महीना, दो महीने, ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीने खानी पड़ती है। कितने पुराने से पुराना रोग है समाप्त हो जाता है, दवाइयाँ बंद हो जाती हैं।
गुरु जी की पुस्तकें मंगाना चाहते हैं तो वो भी आप इन्हीं चार नंबर पर कॉल करके मंगवा सकते हैं जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। गुरु जी के दोनों यूट्यूब चैनल swasthvichar सेहत की बात और संस्कृति टीवी को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा आयुर्वेद का जो ज्ञान है आप इन चैनलों के माध्यम से अपने, अपने साथ साथ अपनों तक भी पहुंचा सकते हैं सब्सक्राइब के माध्यम से और शेयर के माध्यम से। फिलहाल अब वक्त हो गया है कार्यक्रम को विराम देने का। गुरुजी आप यहाँ आए, लोगों की समस्याओं का समाधान किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर है, इन पे आप हमें कॉल करें। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। और जो महिलाएं swasthvichar आश्रम आकर अपना इलाज कराना चाहती हैं उनके लिए नियम है कि जब वो यहाँ पर आएंगी तो सूट पहन कर आएंगी। ये गुरुजी के नियमों में शामिल है कि गुरुजी सूट पहनने वाली महिलाओं का ही नाड़ी परीक्षण करते हैं। बाकी किसी भी जानकारी के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर चलाए जा रहे हैं। अब इसी के साथ मुझे भी दीजिए अनुमति। नमस्कार।